नमस्कार दोस्तों, आज Rajasthan royals और दिल्ली कैपिटल्स के बीच खेले गए मैच में Rajasthan royals ने सत्तावन रन से मैच को जीत लिया है। Rajasthan royals ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर में चार विकेट के नुकसान पर एक सौ निन्यानवे रन बनाए थे और दिल्ली कैपिटल्स को 200 रन का टारगेट दिया था। दिल्ली कैपिटल्स ने 20 ओवर में 9 विकेट के नुकसान पर मात्र एक सौ बयालीस रन ही बना पाए। और दिल्ली कैपिटल्स की ओर से आज ओपनर बल्लेबाज पृथ्वी शॉ तीन बॉल में ज़ीरो रन बनाकर आउट हो गए और कप्तान वार्नर ने आज पचपन बॉल में पैंसठ रन की पारी खेली और अपनी इस पारी में मात्र सात चौके लगे और आज यह कप्तान वार्नर की बहुत स्लो पारी भी थी। साथ में ही मनीष पांडे ने एक बॉल में ज़ीरो रन बनाया और इसके अलावा रिले रोसो ने बारह बॉल में चौदह रन की पारी खेली। ललित यादव चौबीस बॉल में अड़तीस रन बनाकर आउट हो गए और इनके अलावा कोई भी बल्लेबाज रन नहीं बना पाए। और साथ में ही बात करें Rajasthan royals की ओर से ट्रेंट बोल्ट को तीन सफलताएँ हासिल हुई, संदीप शर्मा को एक, रविचंद्रन अश्विन को दो सफलताएँ और युजवेंद्र चहल को तीन सफलताएँ हासिल हुई। और इससे पहले Rajasthan royals की ओर से ओपनर यशस्वी जायसवाल और जोस बटलर दोनों ने ही शानदार पारी खेली थी। यशस्वी जायसवाल ने इकतीस बॉल में साठ रन की पारी खेली थी और अपनी इस पारी में ग्यारह चौके और एक छक्का लगाया था। जोस बटलर ने इक्यावन बॉल में उन्यासी रन की पारी खेली थी और अपनी इस पारी में इक्यावन ग्यारह चौके और एक छक्का लगाया था। इसके अलावा सिमरन हेटमेयर ने भी इक्कीस बॉल में उनचालीस रन की पारी खेली थी। और दिल्ली कैपिटल्स की ओर से मुकेश कुमार को चार ओवर में दो सफलताएँ हासिल हुई। वह कुलदीप यादव को चार ओवर में एक सफलता और रोवमैन पॉवेल को दो ओवर में एक सफलता हासिल हुई। तो अभी के वीडियो में इतना ही। आगे की जानकारी के लिए प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें, साथ में ही चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।